Hello everyone, welcome to TheAllusion. The Allusion के इस वीडियो में हम लोग झारखंड का इतिहास के सीरीज को आगे बढ़ाते हैं और इसका पार्ट टू देखते हैं। इसके पहले हम लोग मुगल के समकालीन झारखंड का पार्ट वन कर चुके हैं, पढ़ चुके हैं और यदि आप उस वीडियो को नहीं देखे हैं तो आप हमारे प्लेलिस्ट में जाकर उसको देख सकते हैं। तो हम देखते हैं कि शाहजहाँ तक तो हम पहुँच ही चुके थे और शाहजहाँ जब शासन में आया तो झारखंड के क्षेत्र में मुगल का पांव अच्छे से जम चुका था। यहाँ पर उनकी पकड़ अच्छी तरह से बन चुकी थी, वो यहाँ के क्षेत्र में मजबूत होने लगे थे। मुगलों की रुचि छोटा नागपुर खास और पलामू के में अधिक था, इसलिए नागवंशी शासक जो दुर्जन साल थे यह अपनी राजधानी बदलकर दोईसा में कर दिया गया। कहाँ से बदला? खोखरा से बदलकर दोईसा में इसने अपनी राजधानी को बदल दिया। आगे बढ़ने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लें, दोस्तों के साथ शेयर करें, वीडियो पसंद आता है लाइक करें। इसका पीडीएफ चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप, व्हाट्सएप ग्रुप और फेसबुक पेज से जाकर इसको डाउनलोड कर सकते हैं। तो please subscribe it TheAllusion channel. तो दोईसा जब इन्होंने अपना राजधानी बदला, जब उन्होंने अपनी राजधानी को खोखरा से दोईसा स्थानांतरित कर दिया, तो करने का कारण क्या था कि यह थोड़ा सुरक्षित जगह था। कैसे? तो दोईसा जो जगह है यह तीन ओर से पहाड़ों से घिरा हुआ है और एक तरफ से कोयल नदी से यह घिरा हुआ है। तो इस तरह से यह जगह जो है यह सुरक्षित हो जाता है थोड़ा सा, तो इसलिए इन्होंने अपनी राजधानी को बदल लिया। दुर्जन साल ने यहाँ पर नवरत्नगढ़ नामक एक राजमहल का निर्माण करवाया था। पहले यह महल पाँच मंजिला का था, लेकिन अभी वर्तमान में यह तीन मंजिला का रह गया है। इसकी लंबाई चौड़ाई बयालीस मीटर की है। इसकी दीवारें तैंतीस इंची मोटी है। तैंतीस इंच मतलब एक ईंट जो अभी का होता है, जो मिट्टी का जो ईंट बनाया जाता है वह ईंट होता है, उसकी चौड़ाई होती है दस इंच की। तो दस दस करके हम रखें तीन ईंटा और तीन इंच ज़्यादा, तो आप सोचें कि कितना नॉर्मल आजकल का जो घर बनता है वो दस इंच के दीवार के बेस पर उसको बनाया जाता है। तो वैसे वैसे दीवार हम तीन को रखें और एक साथ उठाएं तो वो जितना मोटा हो जाएगा उतनी मोटी इसकी दीवार थी। और इस महल का जो निर्माण हुआ वह खास करके पत्थर और ईंटों से किया गया था। ये आप देख सकते हैं कि पहले पाँच मंजिला था, अब इसमें कुल मिलाकर तीन मंजिल ही रह चुका है। आप इसकी हालत देख सकते हैं कि यह कितना दयनीय स्थिति में आ चुकी है और खंडहर बन चुका है यह पूरी तरह तरीके से। अभी ये जगह जो है ये पलामू में स्थित है, पलामू ज़िले में ये पड़ता है, तो आप इसको भी याद रखें। देखते हैं कि शाहजहाँ शासन में आया उसके बाद क्या-क्या हुआ। तो जैसे कि आपको पिछले क्लास में मैंने बताया था कि शाहजहाँ जब शासन में आ, मतलब नहीं था तो वह बिहार का सूबेदार बना था। पिछले क्लास में हम लोग शाहजहाँ को बिहार का सूबेदार बनाए थे, मतलब पढ़े थे। हम लोग क्या बनाएंगे, वो तो बन के पार हो चुके हैं, लेकिन वो बिहार का सूबेदार बने थे। किसको हटा करके? तो इब्राहिम खां को हटा करके वो मैंने तो आपसे एक क्वेश्चन पूछने के लिए मैं सोच रहा था कि आपको पूछूंगा कि शाहजहाँ का, खैर मैंने बता दिया, कोई बात नहीं। तो जब शाहजहाँ शासन में आए तो वहाँ जो सूबेदार था इब्राहिम खां, वो तो पहले ही हट चुका था, लेकिन अब शाहजहाँ शासनकाल में चूँकि आ चुका है तो अब तो किसी और को बनाना होगा, क्योंकि इब्राहिम खां की तो मौत हो चुकी थी, शाहजहाँ ने उसको मार दिया था, उसके बाद वहाँ का ये सूबेदार बना था। तो अब यहाँ का सूबेदार इस्तिका सॉरी शाइस्ता खां को बनाया गया। बिहार का नया सूबेदार जब शाहजहाँ शासनकाल में आया, मतलब जब इन्होंने अपनी बागडोर संभाली, तो बिहार का सूबेदार शाइस्ता खां को बनाया गया और इनको यह कहा कि चेरों के खिलाफ अभियान करो, मतलब चेरों पर इन्वेड करो, उसके सारे चीज़ को अपने अंदर समाहित कर लो। अक्टूबर 1640 ईस्वी में शाइस्ता खां पलामू पर आक्रमण कर दिया। जनवरी 1642 में मुगल चेरो युद्ध हुआ। इस युद्ध में चेरों को पराजय हासिल हुआ तथा चेरो शासक प्रताप राय जो थे उन्होंने अपने आप को आत्मसमर्पण कर दिया। किनके सामने? मुगलों के सामने। साथ ही साथ मुगलों को नजराना भी देना पड़ा। कितना का? तो एक लाख रुपए पटना के ईद खा इति खां को, इतिकाद खां को सॉरी, और 2000 अशरफी ज़बरदस्त खां को देना पड़ा। तो ये उनका नजराना था। अब आगे देखते हैं कि इस काल में मानभूम जो क्षेत्र है, जो धनबाद का वर्तमान में धनबाद का जो क्षेत्र है, शाहजहाँ का हस्तक्षेप यहाँ पर बढ़ चुका था। ठीक है, पंचायत, ये जो पंचायत लिख लिखा गया है, इसको आप थोड़ा सा करेक्ट करके इसको पंचेत इसको कर लेना, क्योंकि ये पंचेत मैंने लिखा है, ठीक है ना। तो पंचेत के राजा को मुगल मुगलों से पराजय स्वीकार करना पड़ा, क्योंकि यहाँ पर जब हम देख रहे हैं कि धनबाद के क्षेत्र में, मानभूम के क्षेत्र में शाहजहाँ का हस्तक्षेप बढ़ गया, तो कहीं ना कहीं इन्होंने यहाँ पे इन्वेड किया होगा, इस जगह को अपने अंडर कर लिया होगा। तो यहाँ के जो राजा थे उन्होंने अपनी पराजय स्वीकार कर ली, ये हम लोग जानते हैं। तो मैं यहाँ से एक आपको क्वेश्चन पूछना चाहूँगा कि पंचेत जो जगह है, इस नाम से एक बांध बनाया गया है, पंचेत बांध जो है यह किस नदी पर स्थित है? मुझे आप कमेंट करके ये बताओगे कि पंचेत बांध किस नदी पर स्थित है। आगे बढ़ते हैं। मुगलों से परेशान होकर इन्होंने अपनी राजधानी बदल दी थी। जब पहले यह शासन में थे, जब मुगल यहाँ पर आक्रमण कर रहे थे, तो इन्होंने अपनी राजधानी को बदल ली थी, लेकिन बाद में इन्होंने चूंकि पराजय स्वीकार कर लिया और मुगलों को वार्षिक कर देना भी इन्होंने मान लिया कि भाई चलो हम वार्षिक कर भी आपको देंगे, मुझे रहने दो, ठीक है। अब आते हैं औरंगजेब पर।
औरंगजेब इस समय छोटा नागपुर के क्षेत्र में नागवंशी शासक थे रघुनाथ शाह, यहाँ पर इन्हीं का शासन चल रहा था। रघुनाथ शाह ने कई अनेक निर्माण कार्य करवाए थे, जिसमें से सबसे प्रसिद्ध है जगन्नाथ मंदिर। रांची के बोड़िया में मदन मोहन मंदिर का भी निर्माण इन्होंने ही करवाया और राम सीता मंदिर का भी निर्माण इन्होंने ही करवाया। इनका नाम है रघुनाथ शाह। ये नागवंशी शासक थे। ये क्वेश्चन काफ़ी पूछा जाता है कि जगन्नाथ मंदिर का निर्माण किसने कराया, तो आपको ये याद रखना है कि इसका निर्माण नागवंशी शासक ने करवाया था, जिसका नाम था रघुनाथ शाह। ये आपको याद रखना है। रघुनाथ शाह के शासनकाल को नागवंशियों का स्वर्ण काल काल, काल कहा जाता है। क्यों कहा जाता है भाई? क्योंकि जब ये शासन में थे तो मुगल यहाँ पर ज़्यादा आक्रामक नहीं थे। एक बार आक्रमण किए थे, बाकी उन्होंने इसके शासनकाल में आक्रमण नहीं किया। पता नहीं, I don't know क्या कारण था, लेकिन मैं इतना का, मतलब इसमें जो मुझे रिसर्च में मिला या फिर मैंने जो पढ़ा है उसके अनुसार आपको मैं बता रहा हूँ कि इन्होंने इसके समय में स्वर्णकाल इसलिए कहा जाता था क्योंकि इसके समय में जो मुगल थे वो ज़्यादा आक्रमण नहीं किए थे, मात्र एक बार किए थे। तो पलामू के चेरो शासक मेदिनी राय ने रघुनाथ शाह के कार्यालय में आक्रमण कर दिया। भाई मुगलों ने नहीं किया, लेकिन दूसरे ने कर दिया। किसने किया? तो पलामू में जैसे कि चेरो चेरों का शासन चल रहा था, तो चेर शासक उस समय थे मेदिनी राय, उन्होंने रघुनाथ शाह के कार्यालय में आक्रमण कर दिया जो दोईसा में था। और मेदिनी राय ने दोईसा में काफ़ी लूट मार भी मचा दी और यहाँ का जो गढ़ था, मतलब नवरत्न गढ़ था, जो प्रसिद्ध है और प्रसिद्ध था उस समय में, सॉरी प्रसिद्ध था, तो वहाँ पर एक दरवाज़ा था जिसको छोटा नागपुर दरवाज़ा कहा जाता था। इसको भी साथ में लेकर ये चले गए। और इसको कहाँ लगाया? तो जैसे कि ये पलामू से आए थे तो पलामू में जाकर इसको लगवाया। पलामू में एक किला है जिसमें जाकर इसको लगाया गया। ठीक है। चेरो शासक मेदिनी राय का शासनकाल सोलह सौ अंठावन ईस्वी से सोलह सौ चौहत्तर ईस्वी तक रहा। इसने सिंहासन पर बैठते ही मुगलों की अधीनता को स्वीकार कर लिया था। ये जैसे ही राजा बने, ये जैसे ही सत्ता में आए, इन्होंने जैसे बागडोर संभाली, भाई मुगल आ चुके थे, मुगल का इन्वेड ज़्यादा हो चुका था, वो ज़्यादा परेशान करने लगे, तो क्या किया कि ये अधीनता स्वीकार कर लिए। सोलह सौ साठ ईस्वी में औरंगजेब ने दाऊद खां को पलामू अभियान पर भेजा। ये दाऊद खां जो है, इनको जो औरंगजेब है, इन्होंने इसको भेजा किस लिए? पलामू के अभियान पर इसको भेजा। बोला कि पलामू के क्षेत्र का जो क्षेत्र है ये काफ़ी दिन तक अब रह गया भाई, इसको अपने अंडर अब कर लो। तो नागवंशी शासक भी मेदिनी राय जो थे वो भी आ, मतलब मेदिनी राय के खिलाफ अभियान में मुगलों के ही साथ लग गए और 1660 ईस्वी में पलामू में दाऊद खां का कब्जा हो गया। क्यों? क्योंकि मेदिनी राय उसी के साथ लग गया कि चलो भाई आप मेरे पे इन्वेट करोगे, मेरे मेरे को मारोगे काटोगे, इससे बढ़िया है मैं आप ही के साथ हूँ, ले लो मेरा जगह, ठीक है। तो इन्होंने हंसी खुशी अपने राज्य को, अपने सब कुछ जो जगह ज़मीन या फिर अपना जो क्षेत्र था वो सारा का सारा मुगलों के हवाले कर दिया और उसी के साथ ये भी लग बसे थे।
अब देखते हैं आगे की, आगे का कहानी अब क्या कहता है। इसमें इसने पलामू के किले में रहना भी शुरू कर दिया कि कौन भाई, दाऊद खां जो थे वो पलामू के किले में रहना शुरू कर दिए और यहाँ पर पलामू विजय की स्मृति पर इन्होंने मस्जिद का भी निर्माण कराया। ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है जेपीएससी वगैरह में कि जो पलामू में जो विजय स्मृति के नाम पर मस्जिद बनवाया गया वो किसने बनवाया था, तो ये बनवाया था दाऊद खान ने, ये आपको याद रखना है। आगे देखते हैं, औरंगजेब ने मनकाली खां को पलामू का फौजदार नियुक्त किया। औरंगजेब के शासनकाल में हजारीबाग क्षेत्र में रामगढ़, कुंडा, केंद्रीय और खगड़डीहा छह नाम के पांच प्रमुख राज्य थे। कौन कौन? ये हर अलग है, ये रामगढ़, कुंडा, केंद्रीय और खगड़डीहा, साथ में ये जो छह है ये कुल मिलाकर पाँच हो जाते हैं। मैंने यहाँ पे, मैं जो हूँ मैं कॉमा देना यहाँ पर भूल गया हूँ, तो आप थोड़ा सा इसको आ, मैं इसको सुधार देता हूँ, एक मिनट। यहाँ पर कॉमा होगा ये सारे में, मैं जब आपको पीडीएफ दूंगा तो उसमें सारा चीज़ अवेलेबल होगा, ठीक है ना। मैं इसको सुधार देता हूँ यहाँ पर, तो आप इसको ऐसे देखें। तो ये सारे जो जगह है, ये पांच प्रमुख जगह जो है वो औरंगजेब के शासनकाल में हजारीबाग जो का जो क्षेत्र है यहाँ पर प्रमुख राज्य थे, जिसमें जो जो कुंडा है, कुंडा वर्तमान का चतरा जिला के नाम से जाना जाता है, और केंद्री जो है, केंद्री यह चतरा जिला के अंतर्गत ही एक स्थान है जिसको पहले केंद्री कहा जाता था। तो मैं ना जानना चाहता हूं कि ये लेक्चर आपको कैसा लगा। भाई मुगल काल का जो समकालीन है वो झारखंड हमारा ख़त्म हो गया है। मेन मेन टॉपिक मैंने आपको बता दिया है कहानी के रूप से। यदि आपको ये अच्छा लगता है तो आप वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और दूसरे को भी पढ़ने के लिए इससे प्रेरित करें। Thank you for listening, God bless you all.